Hello everyone, welcome back to our channel Revalia Express तो आज मैं आपके साथ बहुत informative वीडियो शेयर करने जा रही है जिसमें आपको बताने जा रहू कि कैसे आप रेजिस्टर करा सकते हैं अपने आपको COVID vaccine के लिए All those who are 18 plus are now eligible for COVID vaccine पहले vaccine बस 45 plus के लोगों के लिए available थी लेकिन अब 18 plus के लोगों भी vaccine लगवा सकते हैं First of May से गौर्मेंट 18 plus के लोगों के लिए भी vaccine प्रोवाइड करा रही है तो उसके लिए registration स्टार्ट हो चुके हैं जो कि 28th of April यानि आज से ही start हो गए है तो मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगी कि कैसे आप अपने आपको रेजिस्टर करा सकते हैं COVID vaccine के लिए So without any further delay, let's move on to the video सबसे पहले अपना Google Chrome खोलें और उस पे टाइप करें www.covin.gov.in यहाँ पर comment की website खुल जाएगी यहाँ पर जाके हमें दो option दिखेंगे नीचे स्क्रॉल करके Register and sign in yourself, register with arugya setu app तो हम register and sign in के option पर click करेंगे यहाँ पर हम अपना mobile number डालेंगे mobile number डालके get otp पर click करना है और register mobile number पर जो otp आया होगा उससे fill कर देंगे verify and proceed पर click करेंगे otp डालके उसके बाद register member photo ID proof हम यहाँ पर photo ID proof में आधार कार्ड, driving license, pen card, passport, pension passbook इन में से किसी के साथ भी register करा सकते है तो हम यहाँ पर आधार कार्ड चूज कर रहे हैं और यहाँ पर हमें आधार number डालना है और आधार number डालके हमें यहाँ डालना है अपना नाम जो की आधार कार्ड में है वही डालें और year of birth डालेंगे और सारी information डालके रजिस्टर पर क्लिक कर देंगे इंडिवीज्वल सक्सेस्पुली रजिस्टर हमारे पास आजाएगी हमारे पास notification आजाएगी जब हम रजिस्टर कर देंगे यहाँ पर हमने registration कर दिया है और यहाँ पर जो schedule का option आ रहे हैं यहाँ से हम अपॉइंटमेंट schedule कर सकते हैं जब भी हम free है किसी भी दिन के हम अपनी appointment schedule कर सकते हैं यहाँ पर और यहाँ पर add member का भी option है तो अगर आप एक से जादा आपके family में members हैं तो यहाँ पर आप एक साथ चार members को भी add कर सकते हैं एक ही phone number से एक phone number से चार ही members add हो पाएंगे तो इस तरीके से हम अपने आपको covid vaccine के लिए register करा सकते हैं so that's it for the video thank you